हेलो फ्रेंड्स, कैसा आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात की जाएगी आपके लॉरेंस कोहलबर्ग के naitik vikas siddhant यानी मोरल डेवलपमेंट थ्योरी के पार्ट सेकंड की। इससे पहले जो पार्ट फर्स्ट है वो मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर चुका हूं अपने यूट्यूब चैनल पर, इसलिए पार्ट फर्स्ट को देख लेना। जब तक पार्ट फर्स्ट नहीं देखोगे पार्ट टू भी आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि लॉरेंस कोहलबर्ग का सिद्धांत ऐसा सिद्धांत है जो आपके ctet के एग्जाम हो, चाहे आपके टेट के एग्जाम हो, चाहे आपकी वैकेंसी निकले, उसमें आपके पेपर में यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो इसलिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है। पार्ट वन को जरूर देख लेना और पार्ट टू के लिए मैंने आपसे प्रोमिस किया था कि पार्ट टू में जितने भी क्वेश्चन आंसर इनसे रिलेटेड पूछे गए आपके ctet चाहे आपके टेट के एग्जाम में, वो सब मैं पार्ट टू में इंक्लूड करूंगा। तो आज की वीडियो में आपको क्वेश्चन आंसर भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। और उसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जितना भी आपका सिलेबस है, चाहे ctet का हो टेट का हो, वो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बात कर लेते हैं पार्ट टू की, जो कि आपकी थ्योरी बच गई थी और साथ ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर, और आप लोग भी उनका आंसर देना, देखना कितना आपको इस सिद्धांत के बारे में पता है। देखिए, जो नैतिक विकास का सिद्धांत लॉरेंस कोहलबर्ग ने दिया था, जिसमें उन्होंने तीन स्टेज बताई थी, दो मैं आपको करा चुका हूं पार्ट वन में। अब जो तीसरी स्टेज है उसके बारे में जानते हैं। तीसरी स्टेज आपकी उत्तर रूढ़िगत नैतिकता यानी पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज, जो कि कितने वर्ष तक के बच्चों के लिए होती है, तेरह वर्ष से ऊपर तक का जो बच्चा होता है वो इसके अंदर होता है, पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज के अंदर। इस स्टेज में क्या होता है, इस स्टेज में जो डिसीजन होते हैं वो खुद से लिए जाते हैं, ना कि समाज के जरिए कि क्या सही है और क्या गलत है, कि भाई सोसाइटी ने ये बता दिया ये चीजें तो सही है और ये चीजें गलत है। तो इसमें बच्चा क्या काम करता है, बच्चा खुद से चीजें ऑब्जर्व करता है, अपना अनुभव लगाता है कि वाकई में जो चीज सोसाइटी बता रही है वो सही है या फिर नहीं है, गलत है। और जो कन्वेंशनल स्टेज थी उसमें बच्चा कैसे सोचता है, बच्चा सोसाइटी के अकॉर्डिंग सोचता है। जो बच्चे ने सोसाइटी ने सही बता दिया वो सही है, जो गलत बता दिया वो गलत। लेकिन इसमें इसका जस्ट अपोजिट होता है और डिसीजन बच्चा खुद से लेता है पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज में। अब इसकी दो अवस्थाएं पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम में पूछी जाती है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहली पढ़ते हैं, पहली आपकी सामाजिक अनुबंध उन्मुक्तता यानी सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन। इसमें क्या होता है, इसमें किशोर ये मानते हैं कि नियम लोगों के भले के लिए है, अगर किसी नियम से किसी का नुकसान होता है तो ऐसे नियमों को तोड़ देना चाहिए। अगर रेड लाइट पार करके उसके पापा की जान बच सकती है तो उसको तोड़ दो। देखो, जो आपकी कन्वेंशनल स्टेज थी उसमें क्या था, लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन यानी कानून एवं व्यवस्था उन्मुक्तता थी। उसके अंदर बच्चा क्या काम करता है कि बच्चे का जो पिताजी होते हैं वो रेड लाइट क्रॉस कर जाते हैं। रे, रेड लाइट क्रॉस होने के बाद उनका क्या हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है। तो बच्चों के दिमाग में क्या आता है कि भाई जो रेड लाइट है यानी जो नियम है कि रेड लाइट पर रुकना चाहिए, उसको तोड़ना नहीं चाहिए, वरना हमको सजा मिलेगी, दंड मिलेगी, ठीक है। लेकिन इस स्टेज में इसका जस्ट अपोजिट होता है। मान लीजिए उसके पिताजी का एक्सीडेंट हो गया, बच्चा रेड लाइट पर खड़ा है, तो बच्चा सोचेगा कि रेड लाइट गई भाड़ में, रेड लाइट मैं तोड़ दूंगा, जाके पहले अपने पिताजी की जान बचाऊंगा। तो इस स्टेज में बच्चा क्या काम करता है, नियमों को तोड़ देता है। अगर बच्चों को ये लगता है कि किसी नियम से किसी का नुकसान हो रहा है, ठीक है, ये आप चीज समझ लेना, वो होता है आपका पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज में, जो कि इसी अवस्था में होता है। तो इसी अवस्था में बच्चा ये मानता है कि नियम हमारे लिए है, ना कि हम नियम के लिए।
इसकी दूसरी पढ़ते हैं जो कि आपकी सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत उन्मुक्तता। इसमें क्या होता है, इसमें किशोर के मानकों के अनुसार व्यवहार करता है। इसमें किशोर दूसरों के फायदे के लिए अपनी जान पर भी खेल जाते हैं इस स्टेज के अंदर। जैसे आपके कोरोना अब ये ये जो चल रहा है, इसमें जो डॉक्टर है, डॉक्टर देख लीजिए इलाज करने के लिए अपनी जान पर खेल गए। हालांकि इनको भी ये बीमारी हुई है बहुत से डॉक्टर को, लेकिन इन्होंने उसकी परवाह नहीं की। एक जो मेरे आइडियल है, मेरे फेवरेट भगत सिंह जी, देख लीजिए इसकी छोट इन ये जो छोटी सी उम्र में फांसी पर लटक गए थे, ठीक है, अपने जान न्योछावर कर दिए थे इन्होंने, किसके लिए, आजादी के लिए। तो किस स्टेज में होता है ये भी आपका पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज में होता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर जो आपके लॉरेंस कोहलबर्ग से संबंधित दूसरे एग्जाम में पूछे गए हैं, और आप लोग भी आंसर देने की कोशिश करना, देखना कितना आप लोगों का स्कोर सही होता है। पहला क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के सिद्धांत के पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार प्री कन्वेंशनल लेवल के अकॉर्डिंग कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ति निम्नलिखित में से किस तरह प्रवृत्त होगा? तो वो प्रवृत्त होगा उसमें अंतर्निहित संभावित दंड में। आंसर हो जाएगा इसमें आपका फोर्थ आंसर इसमें आपका सही हो जाएगा। चाहे तो आप लोग वीडियो को रोककर आंसर दे सकते हो, क्योंकि मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूं। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला आपका, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करना है? ये आपका ctet और टेट के एग्जाम में तो बहुत पूछा जाता है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर आपका लेवल फर्स्ट, स्तर फर्स्ट में नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है, ठीक है, यानी नैतिकता होती नहीं है जो आपका लेवल फर्स्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका जो आपके ctet के एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है कि किसी बच्चे का दिया गया विशिष्ट उत्तर कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के सोपान की विषय वस्तु के किस सोपान के अंतर्गत आएगा। क्या है क्वेश्चन कि यदि आप ईमानदार हैं तो आपके माता-पिता आप पर गर्व करेंगे, इसलिए आपको ईमानदार रहना चाहिए। तो ये क्या है आपका, तो ये आपका अच्छा लड़का अच्छा लड़की अनुकूलन, ठीक है, जो गुड गर्ल गुड बॉय वाली ओरिएंटेशन थी मैंने आपको बताया था। तो ये आपका आंसर हो जाएगा इसमें आपका सेकंड। और देख लीजिए अगर आपने पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो इसका आंसर आप नहीं देख पाओगे, इसलिए मैंने कहा था पार्ट फर्स्ट देखिए, उसके बाद आप लोग क्वेश्चन आंसर लगाइए, देख लेना एक भी क्वेश्चन नहीं बचेगा आपको। अगला क्वेश्चन आपका, कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किए, क्या प्रस्तुत किए, सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए नैतिक विकास के चरण प्रस्तुत किए थे, कितने स्टेज बताई थी, तीन स्टेज बताई थी नैतिक विकास सिद्धांत की, ठीक है, आंसर फोर्थ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है, कैसे कर सकता है नैतिक मूल्यों का विकास? तो आंसर इसमें आपका फोर्थ कि नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके नैतिक मूल्यों का विकास किया जा सकता है बच्चों में, ठीक है, आंसर फोर्थ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोलबर्ग द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है। देखिए अभी आपको मैंने सबसे ऊपर ही पढ़ाई थी सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन, ये आपको अभी पढ़ाई थी ना सबसे ऊपर ही जो वीडियो की स्टार्टिंग में थी सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन आपको पढ़ाई थी, ठीक है। तो ये आपकी एक अवस्था है जिसमें मैंने आपको कहा था कि बच्चा नियमों की नहीं सुनता, कि नियम हमारे लिए ना कि हम नियमों के लिए। आंसर सेकंड से हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे लॉरेंस कोलबर्ग के सिद्धांत से संबंधित, वो मैंने सभी इंक्लूड कर दिए। और ये पूरा का पूरा पार्ट वन और पार्ट टू को देख लेना, इस सिद्धांत को आपको दोबारा कभी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आपका ये हमेशा के लिए पक्का हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.